होटल में जब हम जाते हैं तो वहाँ पर हमें सिरके वाले प्याज या मसाला मिक्स पिकल ज़रूर मिलते हैं, तो वही फ्लेवर आज हम घर में तैयार करेंगे बिल्कुल आसान तरीके से। एक सूखी बॉटल लेते हैं, इसमें हम 1/3 तक पानी रखेंगे। तो इतना पानी हमें उबालना है कि वो उबलते उबलते 1/3 तक रह जाए। 3 हिस्सा पानी हमने एक भगोने में डाल दिया है, 1.5 गिलास पानी ले लिया है। इसको हम चढ़ाते हैं गैस पर और इतना उबालेंगे कि ये उबलते उबलते इसका एक हिस्सा रह जाएगा, 2 हिस्से उड़ जाएंगे। फ्लेम हमको स्लो रखना है और धीरे धीरे पानी को पकाना है, बहुत जल्दी से पानी को नहीं सुखाना है। तो जब तक पानी पक रहा है तब तक हम सब्जियां काट कर तैयार कर लेते हैं। तो जो जो सब्जियां आप डालें उनको छील कर तैयार कर लें। तो लहसुन, मूली, मिर्च, प्याज, इन चीज़ों को हमने ले लिया है। एक चुकंदर ले लिया है। तो प्याज हमने बहुत छोटे साइज के लिए हैं। हमेशा सिरके वाली सब्जियों में जब हम प्याज डालते हैं तो वो छोटे साइज का होता है। तो ऊपर से और नीचे से काट लें और छिलके उतार दें इस तरह से। तो ये देखिए हमने सारे प्याज के छिलके निकाल दिए हैं। बहुत ज़्यादा हम अचार बनाकर आपको नहीं दिखा रहे हैं, थोड़ा सा ही दिखा रहे हैं। और इनको हम डायरेक्ट पानी में डालते जाएंगे। और अब ये हमने मूली ली हुई है, तो 2 छोटी छोटी मूली भी ली हैं, इनका भी हम छिलका निकाल देते हैं और बीच से 4 टुकड़े कर लेते हैं। तो इस तरह से हमने मूलियों को काट लिया है, इनको भी पानी में डाल देते हैं। आप चाहें तो छोटी छोटी ककड़ियों को भी इसी तरह से यूज़ कर सकते हैं। तो उनको बीच से कट लगा दें, या तो अगर बहुत छोटी हैं तो खड़ी ही रखें। तो अब हम इन सब्जियों को बहुत अच्छे से 2 पानी से धो लेते हैं और निकाल कर अलग अलग रख लेते हैं। तो इनका एक्स्ट्रा पानी निकल जाएगा। चुकंदर को हम धोने के बाद छीलेंगे, पहले अगर छील लेंगे तो इसका कलर बाहर चला जाएगा। तो अब हम इसके भी टुकड़े कर लेते हैं। तो ये हमने पतले पतले टुकड़े कर लिए हैं। आप चाहें तो गोल स्लाइस कीजिए, इससे भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो इस तरह से हमने चुकंदर भी काट लिया है। अब हम काटेंगे प्याज। तो प्याज को हमें ऊपर से प्लस के आकार में काटना है और नीचे का पार्ट जुड़ा रहने देना है। तो इस तरह से हम प्याज का कट लगाएंगे कि प्याज अलग ना होने पाए। थोड़ी मिर्च भी ज़रूर डालिए सिरके वाले प्याज में, मिर्च का फ्लेवर भी बहुत अच्छा लगता है। तो यहाँ पर हमने 2-3 ही मिर्चें ली हुई हैं और इनको हमने डंडी से हटा दिया और बीच से फाड़ दिया। तो मिर्चें भी हमने कट कर ली हैं। अब हम लहसुन छीलते हैं। तो लहसुन की आप चाहें तो खड़ी कलियां रखिए और अगर बड़ी बड़ी कलियां हैं तो बीच से एक कट लगा दीजिए, यानी कि 2 टुकड़े कर लीजिए। तो यहाँ पर हमने लहसुन की एक पूरी गांठ ले ली है। कलियों को छील लेते हैं और जो बड़ी बड़ी कलियां हैं इनके हमने 2 भाग कर दिए हैं और जो छोटी हैं उनको ऐसे ही रखा है। तो ये देखिए इतनी सी सब्जियां हमने रेडी कर ली हैं।
और जब तक हमने सब्जियों को तैयार किया है तब तक इधर पानी भी पकते पकते काफ़ी कम हो गया है। चलिए देख लेते हैं। तो ये देखिए पानी हमारा काफ़ी कम हो गया है। पानी को हमने स्लो फ्लेम पर पकाया है। गैस को बंद करते हैं। अब हम थोड़े से मसाले ले लेते हैं। तो यहाँ पर एक प्लेट में हमने ले ली हैं थोड़ी सी 5-6 काली मिर्च, 2 लौंग, आधा छोटा चम्मच सौंफ और आधा से भी कम छोटा चम्मच जीरा। 4 चीज़ों को ले लिया है, खलबट्टे में डाल लेते हैं और इनको कूट लेते हैं। थोड़ा सा दरदरा सा पाउडर बना लेते हैं, एकदम बारीक नहीं करेंगे। तो थोड़ा सा मसाला बनकर रेडी है, प्लेट में निकाल लेते हैं। और अब हम ले रहे हैं 1 चम्मच राई वाली दाल, जो अचार में डाली जाती है वही दाल हमको लेनी है। तो ये राई की दाल है, छिलका निकली हुई, इसको ले लिया, इसी में मिला दिया। और अब सिरके वाले प्याज को हम डायरेक्ट बॉटल में बनाएंगे। तो ये साफ और सूखी बॉटल है, आप चाहें तो कांच की ले लें और भी बेटर रहेगी। इसमें हम एक एक करके सब्जियों की लेयर डाल देते हैं। तो नीचे हमने प्याज डाल दिए और अब हम मूली डाल देते हैं, मिर्च डाल देते हैं। ऐसे मिक्स कर करके एक एक सब्जी डालेंगे। और अब ये चुकंदर डाल देते हैं। इनको थोड़ा सा नीचे थोड़ा सा बीच में ऐसे डालें कि सब एक दूसरे में मिक्स हो जाए। तो सारी सब्जियों को इसी तरह से लगा लगा कर हम जार में डाल देंगे और जार को बराबर तक भर लेंगे। लहसुन की कलियों को भी हमने इन्हीं सब्जियों में डाल दिया है। अब हमने जो मसाले कूट कर रखे थे और ये राई की दाल थी 1 चम्मच, इनको हम इसी जार में डाल देते हैं। ऊपर से आधा छोटा चम्मच हींग डाल देंगे। ये स्वाद बढ़ाने के लिए भी होती है और पाचक भी होती है, इसलिए हींग को ज़रूर डालें। अब हम स्वाद के अनुसार नमक डाल देते हैं। नमक थोड़ा सा खुला रहता है, तो ये हमने सादा नमक ले लिया है। और अब हम ले रहे हैं काला नमक। दोनों नमक आधे आधे हम डालेंगे। अचार के अकॉर्डिंग हमने नमक डाल दिया है, लेकिन एक बार जब हम बाद में टेस्ट करेंगे तो उससे भी नमक को बढ़ा सकते हैं, इसलिए बहुत ज़्यादा नमक एक साथ नहीं डालना है। अभी जो पानी था ये पूरी तरह से ठंडा हो गया है। आराम से अब इस पानी को हम डाल सकते हैं। ध्यान रहे गुनगुना या गर्म पानी हमें नहीं डालना है, पूरी तरह से नॉर्मल पानी हो जाए फिर डाल देंगे। और अब हम पानी से 3/4 हिस्सा भर देते हैं। तो ये देखिए, हमने आपसे बॉटल को जब दिखाया था तो बताया था कि हमें इतना पानी पकाकर रखना है, लेकिन सब्जियां पड़ने की वजह से ये आधा दिख रहा है, लेकिन ये 1/4 ही पानी है। अब बाकी का जो हिस्सा बच गया है इसको हम विनेगर से बराबर करेंगे। तो पूरे विनेगर में हमें सब्जियों को नहीं डुबोना है, विनेगर हमको 1/4 ही चाहिए। 3 हिस्सा जो था वो पानी होता है, बाकी की सब्जियां हैं, और एक हिस्सा ही हमको विनेगर डालना है। बहुत ज़्यादा भी विनेगर नहीं डालना है, लेकिन विनेगर भरकर हमें बराबर कर देना है। अब सब्जियों को दबा दें, अच्छे से नमक को मिक्स कर दें, मसालों को मिक्स कर दें।
और इस पानी वाले अचार को अब हम ढक्कन से बंद करते हैं और 3 दिन के लिए रख देते हैं। 3 से 4 दिन में सारे मसाले अंदर समा जाएंगे और कलर बिल्कुल डार्क हो जाएगा। और 3-4 दिन बाद मैं आपसे मिलती हूँ और आपको दिखाती हूँ कि पिकल कैसा बना है। तो इसको अच्छे से शेक कर लेती हूँ और अब रख देती हूँ। ना ही हमें धूप में रखना है, ना ही इसको छेड़ना है। तो इस तरह से मैं अपने पिकल को स्टोर कर रही हूँ। और चलिए अब हम मिलते हैं आपसे 3 दिन बाद। तो हेलो फ्रेंड, 4 दिन हो गए हैं। आज मैं आई हूँ वीडियो बनाने के लिए, मुझे टाइम नहीं मिला तो देखती हूँ। और इन 4 दिनों में जो मैंने पानी वाला पिकल बनाया था तो मेरा बेटा उससे निकाल निकाल के थोड़ा सा पिकल खा भी गया है, कम भी हो गया है। लेकिन चलिए मैं आपको दिखा रही हूँ कि ये कैसा बना है। तो बिल्कुल सिंपल सी रेसिपी है, जीरो ऑयल की ये रेसिपी है भाई, बहुत ही टेस्टी है। अब मैं इसको खोल रही हूँ और आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए, इतनी बढ़िया शानदार खुशबू आ रही है सिरके की और मसालों की, और सारे मसाले, और ये देखिए सारा कलर अच्छे से प्याज में समा गया है। और इस प्याज को अब मैं प्लेट में निकाल कर आपको दिखा रही हूँ कि देखिए ये अंदर से कैसा है। तो अभी मैंने निकाला ये प्याज, तो ये देखिए कितना बढ़िया प्याज का कलर आ गया है, डार्क कलर हो गया है। और बाकी की सब्जियां भी मैं थोड़ी थोड़ी आपको निकाल कर रखते जा रही हूँ। मिर्च भी मैंने निकाली है, ये भी बहुत ही टेस्टी है। ये है मूली, पता ही नहीं चल रहा कि ये मूली है कि चुकंदर है। लहसुन की कलियां, इन सभी में फ्लेवर बहुत ही अच्छे से समा गया है, आप करीब से देख सकते हैं। तो आप इस तरह से कच्ची सब्जियों का भी आनंद लें। और आपको अगर रस की ज़रूरत है तो ये जो पानी वाला जूस है इसको भी थोड़ा सा साथ में ज़रूर लें। और ये देखिए प्याज के बीच में कितना बढ़िया कलर आ गया है, बिल्कुल भी ये कच्चे जैसे नहीं है। और ये जो लहसुन है इसके अंदर भी सारा कलर समा गया है, फिर भी मैं आपको लहसुन को कट करके दिखा रही हूँ। तो ये देखिए लहसुन भी पूरा अंदर तक लाल हो गया है, है ना। तो इस तरह से आपको जो जो मसाले चाहिए वो आप डाल सकते हैं और जो जो सब्जियां चाहिए वो भी आप डाल सकते हैं। सिरका वाला प्याज बनकर तैयार है। और हमने सिरके वाले प्याज के साथ कुछ सब्जियों को भी डाला है, जिससे मिक्स सब्जियों का भी स्वाद मिल सके। तो ये बेहतरीन सब्जियां बनकर तैयार हुई हैं। आप चाहें तो चुकंदर को खा लें, टेस्टी ये भी बहुत है। और अगर इसको नहीं खाना है तो आप इसको हटा दें, बाकी की सब्जियों का आनंद ले लें। तो ये ऐसा अचार है जो ख़राब भी नहीं होता है, महीनों चलता है। लेकिन इस तरह से थोड़ा थोड़ा बनाएं, ताज़ा ताज़ा बनाएं और खाएं। बहुत ही super tasty zero oil pickle है। और आप इस पानी को भी यूज़ करें, तो साथ साथ में पानी का भी स्वाद लें, ये भी बिल्कुल भी ख़राब नहीं है, बहुत बढ़िया है। एक बार बिल्कुल थोड़ा सा बनाइए, जैसे मैंने थोड़ा सा बनाया है। और मैं तो अक्सर पिकल बनाती रहती हूँ, तो पिकल में मेरा अंदाज़ काफ़ी है, इसलिए मुझे पिकल बनाने में टेंशन नहीं होती है। लेकिन अगर आप पहली बार बना रहे हैं तो आप बिल्कुल थोड़ा सा बनाएं।
तो अब आप इस बेहतरीन पिकल का आनंद लीजिए। पानी वाला पिकल है, कुछ भी इसमें मसाले नहीं है, हर कोई इसको खा सकता है। और अगर आपको विनेगर से कोई प्रॉब्लम है तो एप्पल साइडर विनेगर का यूज़ करें। अगर आपको रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने अनुभव मेरे साथ शेयर कीजिए। मुझे खुशी होगी। तो मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।